हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप लोग आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं indian navy double A S S R और एम आर पोस्ट के लिए जो वैकेंसी आने वाली है उसके बारे में हम लोग जो है इसमें बात करेंगे। आप लोग का वैकेंसी जो है कब आने वाला है, एज लिमिट क्या रहेगा, डीओबी क्या रहने वाला है इस वैकेंसी के लिए, आप लोग एलिजिबल हो या नहीं, या फिर आप लोग का एज निकल चुका है, ठीक है। और बाकी हम लोग बात करेंगे आप लोग का ये वैकेंसी ऑनलाइन कंडक्ट कराया जाएगा कि ऑफलाइन कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। एंड बाकी आप लोग एज रिलैक्सेशन और एग्जाम डेट के बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो कंप्लीट आप लोग वॉच करना, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग को मिल जाएगी इस वीडियो में। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखना। बाकी हम लोग वीडियो को फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं और पहले हम लोग बात करेंगे टेलीग्राम के बारे में। telegram channel को ज्वाइन कर लेना अगर आप लोग जो है indian navy, एयरफोर्स या Coast Guard या फिर NDA के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है। एंड आप लोग जो है फिजिक्स करना चाहते हो तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो आप लोगों की फिजिक्स का क्लासेस हैं वो रेगुलर बेसिस पे कल से स्टार्ट हो जाएंगी। डेली आप लोग का एट ए एम पर आएगी। अभी हम लोग जो है Mock test कराएंगे वो पर्टिकुलरली आप लोग का Coast Guard और NDA को देखते हुए Mock test आने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि एयरफोर्स और navy की अभी भी वैकेंसी नहीं आई है। तो हम लोग मेन फोकस जो करने वाले हैं Mock test के द्वारा वो Coast Guard और NDA पे करने वाले हैं, ठीक है। तो telegram channel को ज्वाइन कर लेना, उधर आप लोग को उस क्लासेस का जो पीडीएफ है वो मिल जाएगा करेगा। क्लास आप लोगों को डेली एट ए एम पर मिलेगी, ठीक है। इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट आप लोग सर्च कर सकते हो, ठीक है। फटाफट हम लोग वीडियो को स्टार्ट करेंगे, देरी नहीं करेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वैकेंसी के बारे में जानने आए हैं। अब हम लोग बात करेंगे सिंपली अगस्त 2021 और अगस्त 2022, ये 22 है आप लोग का, ठीक है, 21 नहीं है, गॉट इट। अब अगर हम लोग बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट 21 की, फिर हम लोग बात करेंगे 22 की, ठीक है। दोनों चीजों को हम लोग जो है कंपेयर करेंगे, ठीक है। एंड आप लोगों का ये बताएंगे कि आप लोगों का लगभग जो वैकेंसी है वो कब तक आ जाने वाला है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं आप लोगों का 2020 की, ओके, हम लोग जो है 2020 में जो पेपर लिया गया था आप लोगों का, ओके, ऑनलाइन कंडक्ट किया गया था वैकेंसी, आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। जब ऑनलाइन वैकेंसी कंडक्ट किया गया था, पेपर आप लोगों का फेब या मार्च के अराउंड हुआ था, ठीक है। एंड स्टूडेंट उसको क्वालिफाई करे थे, उनका जो ज्वाइनिंग था वो लगभग अगस्त में हो पाया था, ठीक है, या बोले अक्टूबर में जा पाए थे वो ज्वाइनिंग के लिए, ठीक है, समझ आया कि नहीं। फिर उसके बाद 2021 में जो फेब में जाने वाले बच्चे थे, ठीक है, वो बोले तो वो हॉलीडे वैकेंसी हो गया, ठीक है, मतलब वो वैकेंसी कंडक्ट ही नहीं कराया गया, ठीक है। फिर इनको जो है जल्दी से जल्दी वैकेंसी कंडक्ट करा देती, टाइम अच्छा खासा हो चुका था, ठीक है, मार्च के बाद अप्रैल आने वाला था, ठीक है। फिर इन लोगों ने डिस्कशन किया एंड एक नतीजा निकाला कि हम लोग क्या करते हैं कि ऑफलाइन वैकेंसी को निकालते हैं और वो जल्दी हो जाएगी और अगस्त में हम लोग अपने बैच को ज्वाइन करा देंगे, क्योंकि ऑलरेडी एक आप लोगों का गैप हो चुका था बैच का, ठीक है।
तो क्या किया इन लोगों ने कि आप लोगों का जो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो 26 से स्टार्ट कर दिए अप्रैल से, ठीक है। और आप लोगों का जो नोटिफिकेशन था लगभग आप लोगों को 20 अप्रैल को मिल चुका था, ठीक है। इतना सबको आप लोगों को पता होगा, ठीक है। मैं देखो एक एक चीज आप लोगों को कंपेयर करूंगा तब आप लोगों को बताऊंगा ये डेट क्यों रहेगी आप लोगों की इस बार 2022 में, ठीक है। फिर अगर हम लोग बात करते हैं आप लोगों का लास्ट डेट जो थी पहले 26 से 30 रखा गया, ठीक है, मतलब बोले तो 30 अप्रैल तक खत्म कर रहे थे वो। फिर उन लोगों ने थोड़ी सी डेट बढ़ाई क्योंकि आप लोगों को पता है 4 से 5 दिन में 3 से 3.5 लाख अगर फॉर्म भरे जा रहे हैं तो पॉसिबल नहीं है कि साइट आप लोगों का जो है बिजी नहीं हो, ठीक है। तो वो बिजी होनी ही थी, इसलिए उन लोगों ने जो है थोड़ा सा टाइम बढ़ाया और वो 5 मई तक कर दिया। Got it. अब 5 मई के बाद जब फॉर्म भर गए आप लोग के, ठीक है, फिर उसके बाद आप लोग के जो है एडमिट कार्ड इश्यू करे गए, वो लगभग आप लोग के 21 जून 2021 को जो है आप लोग के एडमिट कार्ड आ चुके थे और आप लोग के जो एग्जामिनेशन था वो मे बी 3 या 4 ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो गया था, ठीक है। एंड लगभग उन लोगों ने जो है 8 से 10 दिन में जो है फिजिकल और फिजिकल रिटन, ठीक है, कंडक्ट कराने के बाद 23 जुलाई को उन लोगों ने जो है मेडिकल के लिए मेरिट लिस्ट इशू कर दिया था, या फिर बोले फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट दे दिया था। केवल बच्चों का क्या बचा था, मेडिकल बचा था देने के लिए। जो मेडिकल में पास होगा वो ट्रेनिंग करेगा, जो पास नहीं होगा वो घर पे लौट के आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे 2022 की, क्योंकि देखो वो भी 2021 में अगस्त बैच था और ये भी आप लोगों का अगले जो आने वाला है वो अगस्त बैच है, क्योंकि आप लोगों को पता है जो फरवरी वाला बैच है अभी ज्वाइनिंग चल रही है उन लोगों की, लगभग एंड ऑफ फरवरी चलेगी लगभग, ठीक है। एंड आप लोगों को पता है कुछ स्टूडेंट को जो है मेडिकल में प्रॉब्लम होगा तो उनको रीमेडिकल दिया जाएगा, तो लगभग बोले तो वो एंड अप कर देंगे 15 या 16 मार्च तक एंड अप कर देंगे उस बैच को, मतलब उनका ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा सबका, ठीक है। उसके बाद वो सोचेंगे अगला वैकेंसी निकालने के लिए, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि वैकेंसी आप लोग का ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, ठीक है, तो देखो मैक्सिमम चांस अगर बोलूं, ठीक है, भले ही आप लोगों को बुरा लगे, ठीक है, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा कि navy के मन में है कि वो ऑनलाइन वैकेंसी कंडक्ट कराएं, क्योंकि देखो ऑनलाइन वैकेंसी कंडक्ट कराने के लिए अच्छा खासा टाइम चाहिए, पूरे 6 मंथ का टाइम चाहिए उन लोगों को, ठीक है, तब जाके ज्वाइनिंग हो पाती है। क्योंकि देखो आप लोगों को पता है फर्स्ट 15 से 20 दिन देते हैं वो फॉर्म भरने के लिए, तो ये पूरा 30 दिन मान लो आप लोग, ठीक है। फिर उसके 1 मंथ के बाद आप लोग के एडमिट कार्ड आएंगे, ठीक है, प्रोसेस करने के बाद, या 1.5 महीना भी लग जाता है कभी कभी, ठीक है। तो इधर आप लोग का 1 महीना हो गया, इधर आप लोग का 1.5 महीना हो गया, टोटल 2.5 महीने हो गए केवल आप लोगों का क्या एडमिट कार्ड देने तक, ठीक है। फिर आप लोगों का पेपर होगा, ठीक है, प्लस आप लोगों का फिर जो है रिजल्ट आएगा, वो भी लगभग 30 दिन लगा देते हैं कभी कभी, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का अगर हम लोग माने तो आप लोग के 4 मंथ हो चुके हैं ऑलरेडी कंप्लीट इसके साथ, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोगों का जो है जैसे ही रिजल्ट आता है उसके कुछ 10 दिन बाद आप लोगों का जो है फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा, और फिजिकल भी आप लोगों का लगभग 1 मंथ चलेगा, ठीक है। तो मतलब 5 महीने लगभग फिजिकल हो जाएगा कंप्लीट, फिर आप लोगों का जाके ज्वाइनिंग 6 मंथ में होने वाला है, ठीक है। तो मिनिमम उन लोगों को 6 महीने तो चाहिए एक वैकेंसी को कंडक्ट कराने के लिए, ठीक है। और अगर हम लोग अगस्त 2022 की बात करें तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा इनसे, क्योंकि लगभग अगर हम लोग बात करते हैं अगस्त तक की, ठीक है, तो अगर वो फरवरी में अभी दे देते हैं तो उनके पास छह मंथ है, इजीली वैकेंसी करा लेंगे, ठीक है। अगर वो मार्च 15 तक नहीं दे पाते हैं तो मार्च 15 के बाद जो है उन लोगों के पास ज्यादा टाइम नहीं रह जाएगा, लगभग साढ़े पांच महीने रह जाएंगे। अगर मार्च 15 के बाद वो सोचेंगे और लगभग जाके वो अप्रैल में ही आप लोगों का जो है या फिर एंड ऑफ मार्च में ही वो जो है फॉर्म स्टार्ट करा पाएंगे भरना, ठीक है। तो इसलिए इस बार मैंने जो आप लोग देख रहे हो एप्लीकेशन बिगिंस, इधर आप लोगों का मार्च में ही हो जा रहा है। क्यों हो जा रहा है? क्योंकि आप लोगों को पिछली बार मैंने बताया था क्या प्रॉब्लम आई थी उनके लिए, इसलिए वो लेट जो है वैकेंसी कर पाए थे। क्योंकि देखो ऑफलाइन वाला भी वैकेंसी होगा उसमें भी थोड़ा बहुत टाइम लगता है, और प्लस जो फरवरी वाला बैच था ये मैंने इसको भी कंपेयर किया है आप लोगों का अगस्त के साथ, इसलिए आप लोगों का जो डेट निकल के आया है एप्लीकेशन के लिए वो एंड ऑफ या फिर बोले फोर्थ वीक ऑफ मार्च निकल के आया है, ठीक है। तो फोर्थ वीक ऑफ मार्च में वो जो है आप लोगों को फॉर्म फिल करना स्टार्ट करवा सकते हैं। तो थर्ड वीक में आप लोगों के पास नोटिफिकेशन भी आ जाएगा प्रॉपर, ठीक है। अब अगर हम लोग लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट आप लोगों को ऑलरेडी पता है, अगर वो ऑफलाइन कंडक्ट करा रहे हैं तो 10 दिन से ज्यादा नहीं देंगे, ऑनलाइन कंडक्ट करा रहे हैं तो लगभग 20 दिन देते हैं वो, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को पता है कि 10 दिन प्लस कर सकते हो आप लोग, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे आप लोग का मेरिट लिस्ट कब आएगा। अब अगर हम लोग मेरिट लिस्ट का बात करते हैं, ठीक है, तो जब अगस्त में कराया था 2021 में तो 30 जुलाई को आया, ठीक है। ये फरवरी वाला जो बैच था 2022 वाला, ठीक है, इसका जो मेरिट लिस्ट था वो 23 दिसंबर को आया है, ठीक है। तो ये पॉसिबिलिटी है या फिर बोले ये तय है आप लोगों का कि 23 जुलाई को ही आप लोगों का 2022 में फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा, समझ आया कि नहीं, ठीक है। और बाकी एडमिट कार्ड आप लोगों को पता है आप लोगों को मई में मिल सकते हैं और वो जून में करा सकते हैं आप लोगों का पेपर, ठीक है, या फिर एंड ऑफ जून या फिर मिड आप लोगों का स्टार्टिंग ऑफ जुलाई भी करा सकते हैं, ठीक है। वो उनके ऊपर डिपेंड करता है वो कब पेपर कराएंगे, ठीक है। तो पेपर की हम लोग इतना ज्यादा कुछ कह नहीं सकते हैं, ठीक है। तो मई या जून के बीच में आप लोगों का पेपर हो जाएगा, ओके। चलिए, तो ये तो बात रही आप लोग की कब वैकेंसी आने वाला है। मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि देखो बहुत कम चांस है कि ऑनलाइन वैकेंसी दें वो ये वाली, ठीक है। अगली वाली दे सकते हैं, वो उन लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, पर ये वाली वैकेंसी मेरे को लग रहा है ऑफलाइन ही आने वाला है। बाकी ऑनलाइन आता है तो बहुत अच्छी खुशखबरी है आप लोगों के लिए, निराश मत होना, ठीक है। प्रिपरेशन आप लोग करते रहो, क्योंकि आप लोगों के पास देखो एक ही पेपर नहीं है, nda है, ठीक है, Coast Guard का भी अभी वैकेंसी आएगा, ऑलरेडी आ चुका है, जिसका पेपर आप लोग का मार्च या अप्रैल में कंडक्ट करा लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी के लिए आएगा सितंबर वाली वैकेंसी के लिए, ठीक है। तो उसके लिए प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हो। nda का पेपर आप लोगों को पता है अप्रैल में है आप लोगों का, ठीक है। बाकी अगर हम लोग बात करते हैं एयरफोर्स का, देखते हैं कब वैकेंसी देता है एयरफोर्स, ठीक है। एयरफोर्स ने तो यार छोड़ ही दो यार, वैकेंसी देना छोड़ दिया, ठीक है। और navy का आप लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, क्या पता आप लोग का अगर 80 प्लस परसेंटेज है तो इजी इजीली आप लोग प्रिपरेशन करते रहो navy का, ठीक है। फिजिकल अच्छा, अच्छा रखो अपना और प्लस रिटर्न भी अच्छा रखो, ठीक है। चलिए बाकी हम लोग डीओबी की बात करते हैं, तो इस बार जो डीओबी रहेगा वो आप लोग का 1 अगस्त 2002 से 31 जुलाई 2005।
पाँच तक आप लोगों का डीओबी रहने वाला है, चाहे आप लोगों का एसएसआर हो या डबल ए हो। और अगर एमआर की बात करें तो वो एमआर का अकॉर्डिंग टू मतलब कि जो भी बैच रहता है आप लोग का, जैसे अक्टूबर बैच रहेगा, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग ये भी चेंज हो जाएगा आप लोग का। तो इधर सितंबर कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, सॉरी इधर आप लोग का अक्टूबर हो जाएगा टेन और इधर आप लोग का सितंबर हो जाएगा मतलब ट्वेंटी नाइन। ओके, बस इतना डिफरेंस आएगा आप लोग का, और कुछ डिफरेंस नहीं आएगा एमआर के लिए। ओके, चलिए बाकी हम लोग देखो एमआर का एक पर्टिकुलर वीडियो में लेके आऊंगा, उसका टेंशन मत लो, ठीक है, वो भी आएगा आप लोगों का। पहले हम लोगों ने एसएसआर और डबल ए का बोला है, एमआर वाले बस इतना कर सकते हैं कि जैसे ही आप लोग का एसएसआर और डबल ए का जो है वैकेंसी आ जाएगा, उसके वन मंथ बाद या पंद्रह से बीस दिन बाद आप लोग का एमआर का वैकेंसी आ जाता है, ठीक है। तो मतलब वन मंथ का आप लोग का गैप रहता है, ठीक है। चलो अब आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूं कि मोस्ट ऑफ द चांस बोले, मोस्टली जो चांस है वो आप लोग का वैकेंसी जो है ऑफलाइन कंडक्ट होने के चांस बन रहे हैं, ठीक है। बाकी आप लोग देख सकते हो कि ऑनलाइन हो जाए तो और अच्छा आप लोगों के लिए, ठीक है, सबके लिए अच्छा है, क्योंकि ऑनलाइन होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो है भर्ती हो पाएंगे, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट क्या कर पाएंगे यार, देखो किसी स्टूडेंट का फिफ्टी परसेंट है, ठीक है, किसी का नाइन्टी परसेंट है, हो सकता है वो फिफ्टी परसेंट वाला डेढ़ साल हो गया वो प्रिपरेशन करते हुए, नाइन्टी वाले अभी लेके आया नाइन्टी, ठीक है, उसे इतना टाइम नहीं हुआ है, तो ये फिफ्टी वाले पे एक्सपीरियंस ज्यादा है कि चांस जो है कि फिफ्टी परसेंट वाला क्लियर करा दे पेपर वो ज्यादा है नाइन्टी वाले से, डेफिनेटली अगर ऑनलाइन कराते हैं वो तो, ठीक है। तो वो navy के ऊपर है, ठीक है। बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया मोस्टली चांस ऑफलाइन वाले हैं, मैंने रीजन भी आप लोगों को बता दिया कि अगर उन लोगों को ऑनलाइन कराना होता तो ऑलरेडी फॉर्म दे चुके होते, क्योंकि एटलीस्ट छह महीने तो चाहिए यार ऑनलाइन वाले वैकेंसी में, क्योंकि उसमें टाइम लगता है, क्योंकि पेपर भी अलग आप लोगों का होगा, ठीक है, पेपर में भी टाइम लगेगा, उनको जो है सेंटर भी अलॉट करने हैं बहुत सारे, ठीक है, आप लोगों को एडमिट कार्ड देने हैं सेंटर के लिए, कौन सा कौन सा सेंटर है, ठीक है, उनका टाइम लगेगा उस चीज में, ठीक है। चलिए बाकी एज रिलैक्सेशन की बात करें, नो एज रिलैक्सेशन, ठीक है, ऑलरेडी navy ने थोड़ा सा दिया था, कुछ मंथ का एज रिलैक्सेशन दिया था जब जो वैकेंसी दी थी पिछली वाली, ठीक है, जो दो हज़ार इक्कीस अगस्त वाली जो वैकेंसी थी उसमें, उसके बाद एज रिलैक्सेशन कोई भी नहीं मिल रहा है, ठीक है, प्रॉपर आप लोग का टाइम पे चल रहा है, ठीक है। चलो एग्जाम डेट की अगर बात करते हैं तो ऑलरेडी बता चुका हूं, मई या जून दो हज़ार बाईस में आप लोग का एग्जाम हो सकता है, कंडक्ट कराया जा सकता है navy के द्वारा, ठीक है, वो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ। बाकी हम लोग अब टेलीग्राम के बारे में बात करते हैं, telegram channel को ज्वाइन कर लेना, कोई भी छोटा मोटा अपडेट रहेगा आप लोगों का, या navy ने बोला कि ऑनलाइन पेपर करा रहे हैं इस बार, ठीक है, तो सारे अपडेट आप लोगों को टेलीग्राम पर सबसे पहले मिलने वाले हैं। प्लस आप लोगों को टेलीग्राम पर जो है पीडीएफ मिलने वाली है, अगर आप लोग डिफेंस सर्विस में जाना चाहते हो, ठीक है, आप लोग प्रिपरेशन कर, करना चाहते हो डिफेंस के लिए, अगर आप लोग का फिजिक्स में कोई भी गड़बड़ है या कुछ भी कमजोरी है आप लोग की, तो आप लोग इस चैनल के साथ जुड़ जाइए। प्लस आप लोग अपडेट के लिए भी इस चैनल के साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वो भी वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि हम लोग जो है अब अगले दिन से बोले देखो एट ए पर आप लोग रेडी रहा करो, कोई ना कोई वीडियो आप लोगों को मिलने वाला है, या तो आप लोगों को कोई क्लास मिलेगा या कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन वाला वीडियो मिलने वाला है, ठीक है। तो एट ए पर डेली आप लोग रेडी रहा करो, इस चैनल पे कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए आएगा। और कल से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Coast Guard एंड NDA के लिए Mock test series physics की, ठीक है। तो बने रहिए इस चैनल पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।